Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Tenth Hindi VVI objective questions Hindi. देखिए, पहला क्वेश्चन है, जाति प्रथा स्वाभाविक विभाजन नहीं है क्यों? जाति प्रथा स्वाभाविक विभाजन नहीं है क्यों? ऑप्शन इसका भेदभाव के कारण, ऑप्शन बी है रुचि पर आधारित नहीं होने के कारण, ऑप्शन सी है गरीबी के कारण, ऑप्शन डी है शोषण के कारण। तो इसका आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, रुचि पर आधारित नहीं होने के कारण। अब क्वेश्चन नंबर दो, भारत में बेरोजगारी का मुख्य व प्रत्यक्ष कारण है। भारत में बेरोजगारी का मुख्य व प्रत्यक्ष कारण है। ऑप्शन ए है जाति प्रथा, ऑप्शन बी है दहेज प्रथा, ऑप्शन सी है अशिक्षा, ऑप्शन डी है भ्रष्टाचार। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए जाति प्रथा। क्वेश्चन नंबर तीन, आदर्श समाज स्वतंत्रता, समानता, भ्रातृत्व पर आधारित होगा या किसने कहा? आदर्श समाज स्वतंत्रता, समानता, भ्रातृत्व पर आधारित होगा या किसने कहा? ऑप्शन ए है मैक्स मूलर, ऑप्शन बी है भीमराव अंबेडकर, ऑप्शन सी है बिरजू महाराज, ऑप्शन डी है अज्ञेय। तो इसका आंसर होगा भीमराव अंबेडकर। क्वेश्चन नंबर चार, मदन के लिए मदन के लिए क्या खाना मामूली बात थी? क्वेश्चन नंबर चार है, मदन के लिए क्या खाना मामूली बात थी? ऑप्शन ए है दुत्कार, ऑप्शन बी है प्यार, ऑप्शन सी है मार, ऑप्शन डी है फटकार। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी मार। हम क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच कहता है, सीमा, रजनी, आलो, शेफाली, आरती पांचों बहनें किस पांचों किसकी बहनें थी? सीमा, रजनी, आलो, शेफाली, आरती पांचों किसकी बहनें थी? ऑप्शन ए है मदन की, ऑप्शन बी है खोखा की, ऑप्शन सी है लेखक की, ऑप्शन डी है सेन साहब। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी खोखा का। आगे क्वेश्चन नंबर छः कहता है, मदन ने कासू के कितने दांत तोड़ डाले? मदन ने कासू के कितने दांत तोड़ डाले? ऑप्शन ए है तीन, ऑप्शन बी है एक, ऑप्शन सी है दो, ऑप्शन डी है चार। तो इसका सही आंसर होगा दो। मदन ने कासू के दो दांत तोड़ डाले। क्वेश्चन नंबर सात है, खोखा किसको कहते हैं? खोखा किसको कहते हैं? ऑप्शन ए है ऑप्शन ए है मदन को, ऑप्शन बी है सेन साहब, ऑप्शन सी है केसु को, ऑप्शन डी है कासू को। तो खोखा इसका सही आंसर होगा कासू को, ऑप्शन डी। आगे क्वेश्चन नंबर आठ कहता है स्वामी विवेकानंद ने, स्वामी विवेकानंद ने वेदांतियों का वेदांती किसे कहा है? स्वामी विवेकानंद ने वेदांतियों का वेदांती किसे कहा है? ऑप्शन ए है दयानंद सरस्वती को, ऑप्शन बी है राजा राम मोहन राय को, ऑप्शन सी है मैक्स मूलर को, ऑप्शन डी है नन, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी मैक्स मूलर को। अब नौ नंबर क्वेश्चन देखें, देखते हैं। चलिए नौ नंबर क्वेश्चन है, मेघदूतम का जर्मन में, मेघदूतम का जर्मन में अनुवाद किसने किया? मेघदूतम का जर्मन में अनुवाद किसने किया? ऑप्शन ए है रूसो ने, ऑप्शन बी है ईश्वर पेटलीकर ने, ऑप्शन सी है मैक्स मूलर ने, ऑप्शन डी है सात कोरी होता ने। तो इसका सही आंसर होगा मैक्स मूलर ने। क्वेश्चन नंबर दस कहता है किस गवर्नर जनरल के समय, किस गवर्नर, गवर्नर जनरल के समय एक सौ बहत्तर दारिस नामक सोने से भरा घड़ा मिला था? किस गवर्नर, गवर्नर जनरल के समय एक सौ बहत्तर दारिस नामक सोने से भरा घड़ा मिला था? ऑप्शन ए है लॉर्ड डलहौजी, ऑप्शन बी है लॉर्ड कैनिंग, ऑप्शन सी है वॉरेन हेस्टिंग्स, ऑप्शन डी है लॉर्ड कॉर्नवालिस। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी वॉरेन हेस्टिंग्स। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह कहते हैं नाखून क्यों बढ़ते हैं निबंध नई पीढ़ी में कैसा भाव जगाता है? नाखून क्यों बढ़ते हैं निबंध नई पीढ़ी में कैसा भाव जगाता है? ऑप्शन ए है स्वाधीनता, ऑप्शन बी है देशभक्ति, ऑप्शन सी है सांस्कृतिक आत्मगौरव, ऑप्शन डी है देवत्व। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी सांस्कृतिक आत्मगौरव। क्वेश्चन नंबर बारह, किस देश के लोग बड़े बड़े नख पसंद करते थे? किस देश के लोग बड़े बड़े नख पसंद करते थे? ऑप्शन ए है अंग देश के, ऑप्शन बी है गं-, गंधार के, ऑप्शन सी है केकई देश के, ऑप्शन डी है गौड़ देश के। तो इसका सही आंसर होगा गौड़ देश के। चलिए ऑप्शन डी। अब क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह कहता है द्विवेदी जी से किसने पूछा था नाखून क्यों बढ़ते हैं? द्विवेदी जी से किसने पूछा था नाखून क्यों बढ़ते हैं? ऑप्शन ए है लड़के ने, ऑप्शन बी है पत्नी ने, ऑप्शन सी है नौकर ने, ऑप्शन डी है लड़की ने। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी लड़की ने। आगे क्वेश्चन नंबर चौदह, दोहा कोश किसकी रचना है? दोहा कोश किसकी रचना है? ऑप्शन ए है रसखान की, ऑप्शन बी है गुरु नानक की, ऑप्शन सी है जीवनानंद दास की, ऑप्शन डी है सरहद पाद की। तो इसका सही आंसर होगा सरहद पाद की, ऑप्शन नंबर डी।
आगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह कहता है, नागरी लिपि के आरंभिक लेख हमें कहाँ से मिले हैं? नागरी लिपि के आरंभिक लेख हमें कहाँ से मिले हैं? ऑप्शन ए है पूर्वी भारत, ऑप्शन बी है पश्चिमी भारत, ऑप्शन सी है दक्षिणी भारत, ऑप्शन डी है उत्तरी भारत। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी दक्षिणी भारत। आगे क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह कहता है, गुणाकर मूले की शिक्षा की भाषा क्या थी? गुणाकर मूले की शिक्षा की भाषा क्या थी? ऑप्शन ए है हिंदी, ऑप्शन बी है अंग्रेजी, ऑप्शन सी है संस्कृत, ऑप्शन डी है मराठी। तो इसका सही आंसर होगा option number D Marathi. Question number सत्रह कहता है, हिंदी भाषा की लिपि क्या है? हिंदी भाषा की लिपि क्या है? ऑप्शन ए है ब्राह्मी लिपि, ऑप्शन बी है देवनागरी लिपि, ऑप्शन सी है चित्रलिपि, ऑप्शन डी है गुरुमुखी लिपि। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी देवनागरी लिपि। क्वेश्चन नंबर अठारह कहता है, दिल बहादुर या बहादुर उसी का नाम था, कहाँ का रहने वाला था? ऑप्शन ए है बिहार, ऑप्शन बी है नेपाल, ऑप्शन सी है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन डी है भूटान। तो इसका सही आंसर होगा option number B Nepal. Question number उन्नीस, बहादुर का बाप कहाँ मारा गया था? बहादुर का बाप कहाँ मारा गया था? ऑप्शन ए है युद्ध में, ऑप्शन बी है डकैती में, ऑप्शन सी है चोरी में, ऑप्शन डी है चरवाही में। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए युद्ध में। आगे क्वेश्चन नंबर बीस, बहादुर लेखक की पत्नी निर्मला को किस रूप में देखता था? क्वेश्चन नंबर बीस है, बहादुर जो है लेखक की पत्नी निर्मला को किस रूप में देखता था? ऑप्शन ए है माँ के रूप में, ऑप्शन बी है भाभी के रूप में, ऑप्शन सी है बहन के रूप में, ऑप्शन डी है देवी के रूप में। तो इसका सही आंसर होगा माँ के रूप में। फिर से इसी को एक बार और हम दोहरा देते हैं, सब भी भी आई एकदम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर बीस से चलते हैं उल्टा। बहादुर लेखक की पत्नी निर्मला को किस रूप में देखता था? ऑप्शन ए है माँ के रूप में, ऑप्शन बी है भाभी के रूप में, ऑप्शन सी है बहन के रूप में, ऑप्शन डी है देवी के रूप में। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए माँ के रूप में। आगे क्वेश्चन नंबर उन्नीस कहता है, बहादुर का बाप, बहादुर का बाप कहाँ मारा गया था? ऑप्शन ए है युद्ध में, ऑप्शन बी है डकैती में, ऑप्शन सी है चोरी में, ऑप्शन डी है चरवाही में। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए युद्ध में मारा गया था। आगे क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, दिल बहादुर या बहादुर कहाँ का रहने वाला था? ऑप्शन ए है बिहार, ऑप्शन बी है नेपाल, ऑप्शन सी है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन डी है भूटान। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी नेपाल। आगे क्वेश्चन नंबर सत्रह, हिंदी भाषा की लिपि क्या है? हिंदी भाषा की लिपि क्या है? ऑप्शन ए है ब्राह्मी लिपि, ऑप्शन बी है देवनागरी लिपि, ऑप्शन सी है चित्रलिपि, ऑप्शन डी है गुरुमुखी लिपि। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी देवनागरी लिपि।
आगे क्वेश्चन नंबर सोलह कहता है गुणाकर मूल्य की शिक्षा की भाषा क्या थी? गुणाकर मूल्य की शिक्षा की भाषा क्या थी? ऑप्शन ए है हिंदी, ऑप्शन बी है अंग्रेजी, ऑप्शन सी है संस्कृत, ऑप्शन डी है मराठी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी मराठी। आगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह, नागरी लिपि के आरंभिक लेख हमें कहाँ से मिले हैं? नागरी लिपि के आरंभिक लेख हमें कहाँ से मिले हैं? ऑप्शन ए है पूर्वी भारत, ऑप्शन बी है पश्चिमी भारत, ऑप्शन सी है दक्षिणी भारत, ऑप्शन डी है उत्तरी भारत। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी दक्षिणी भारत। आगे क्वेश्चन नंबर चौदह से हम्म, क्वेश्चन नंबर चौदह कहता है दोहा कोश किसकी रचना है? दोहा कोश किसकी रचना है? ऑप्शन ए है रसखान की, ऑप्शन बी है गुरु नानक की, ऑप्शन सी है जीवनानंद दास की, ऑप्शन डी है सरहद पाद की। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी सरहद पाद की। आगे क्वेश्चन नंबर तेरह, द्विवेदी जी से किसने पूछा था नाखून क्यों बढ़ते हैं? द्विवेदी जी से किस, किसने पूछ, पूछा था नाखून क्यों बढ़ते हैं? ऑप्शन ए है लड़के ने, ऑप्शन बी है पत्नी ने, ऑप्शन सी है नौकर ने, ऑप्शन डी है लड़की ने। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी लड़की ने। आगे क्वेश्चन नंबर बारह, किस देश के लोग बड़े बड़े नख पसंद करते थे? किस देश के लोग बड़े बड़े नख पसंद करते थे? ऑप्शन ए है अंग देश के, ऑप्शन बी है गंधार के, ऑप्शन सी है केकई देश के, ऑप्शन डी है गौड़ देश के। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी गौड़ देश के। आगे नाखून क्यों बढ़ते हैं? नाखून क्यों बढ़ते हैं? क्वेश्चन नंबर ग्यारह, नाखून क्यों बढ़ते हैं निबंध नई पीढ़ी, नई पीढ़ी में कैसा भाव जगाता है? ऑप्शन ए है स्वाधीनता, ऑप्शन बी है देशभक्ति, ऑप्शन सी है सांस्कृतिक आत्मगौरव, ऑप्शन डी है देवत्व। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी सांस्कृतिक आत्मगौरव। क्वेश्चन नंबर दस कहता है किस गवर्नर जनरल के समय एक सौ बहत्तर दारिस नामक सोने से भरा घड़ा मिला था? किस गवर्नर जनरल के समय एक सौ बहत्तर दारिस नामक सोने से भरा घड़ा मिला था? ऑप्शन ए है लॉर्ड डलहौजी, ऑप्शन बी है लॉर्ड कैनिंग, ऑप्शन सी है वॉरेन हेस्टिंग्स, ऑप्शन डी है लॉर्ड कॉर्नवालिस। तो इसका सही आंसर होगा option number C Warren Hastings. आगे क्वेश्चन नंबर नौ, मेघदूतम का जर्मन में अनुवाद किसने किया? ऑप्शन ए है रूसो ने, ऑप्शन बी है ईश्वर पेटलीकर ने, ऑप्शन सी है मैक्स मूलर ने, ऑप्शन डी है सात कौड़ी होता ने। तो इसका सही आंसर होगा सी मैक्स मूलर ने। आगे क्वेश्चन नंबर आठ, स्वामी विवेकानंद ने वेदांतियों का वेदांती किसे कहा है? ऑप्शन ए है दयानंद सरस्वती को, ऑप्शन बी है राजा राम मोहन राय को, ऑप्शन सी है मैक्स मूलर को, डी है नन, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा मैक्स मूलर को। आगे आगे क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं, खोखा किसको कहते हैं? खोखा किसको कहते हैं? ऑप्शन ए है मदन को, ऑप्शन बी है सेन साहब को, ऑप्शन सी है केसु को, ऑप्शन डी है कासू को। यहाँ देखिए डिफरेंस है, इसको केसु इसको कासू। तो आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, कासू को खोखा कहते थे। आगे क्वेश्चन नंबर छः, मदन ने कासू के कितने दांत तोड़ डाले? ऑप्शन ए है तीन, ऑप्शन बी है एक, ऑप्शन सी है दो, ऑप्शन डी है चार। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी दो।
आगे क्वेश्चन नंबर फाइव, पाँच, सीमा रजनी आलो, सीमा रजनी आलो शेफाली आरती पांचों बहनें किसकी थी? तो ऑप्शन ए है मदन की, ऑप्शन बी है खोखा की, ऑप्शन सी है लेखक की, ऑप्शन डी है सेन साहब की। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी खोखा की। मदन के लिए, मदन के लिए क्या खाना मामूली बात थी? ऑप्शन ए है दुत्कार, ऑप्शन बी है प्यार, ऑप्शन सी है मार, ऑप्शन डी है फटकार। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी फटकार। अब देखिए क्वेश्चन नंबर तीन, कहता है आदर्श समाज, आदर्श समाज स्वतंत्रता, समानता, भ्रातृत्व पर आधारित होगा, या किसने कहा? ऑप्शन ए है मैक्स मुलर, ऑप्शन बी है भीमराव अंबेडकर, ऑप्शन सी है बिरजू महाराज, ऑप्शन डी है अज्ञेय। तो इसका सही आंसर होगा option number B Bhimrao Ambedkar. Question number दो, भारत में बेरोजगारी का मुख्य व प्रत्यक्ष कारण है। ऑप्शन ए है जाति प्रथा, बी है दहेज प्रथा, सी है अशिक्षा, डी है भ्रष्टाचार। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का मुख्य व प्रत्यक्ष कारण है। अब क्वेश्चन नंबर एक, जाति प्रथा स्वाभाविक विभाजन नहीं है क्यों? जाति प्रथा जो है स्वाभाविक विभाजन नहीं है क्यों? ऑप्शन ए है भेदभाव के कारण, ऑप्शन बी है रुचि पर आधारित नहीं होने के कारण, ऑप्शन सी है गरीबी के कारण, ऑप्शन डी है शोषण के कारण। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी रुचि पर आधारित नहीं होने के कारण।